हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल जेजी किचन आज हम लोग जीरो ओल स्नेक प्रेस्पी बनाएंगे जो की है पोटेटो बॉल्स तो चलिए बनाना सुरू करते हैं पोटेटो बॉल्स बनाने के लिए हम एक बोल में एक कप उबला हुआ और मसला हुआ आलू ले लेंगे अब हम इसमेन स्वात की अनुसार नमप आदा छोटा चममच गरम मसाला आदा छोटा चममच जीरा पाउडर ये भुने हुए जीरे का पाउडर है एक चूथा चूथा चममच लाल मिर्च पाउडर एक चोधाई चोड़ा चमच आमचूर पॉडर एक चोटा चमच बारिक गटी हरी मिर्च एक चोटा चमच बारिक गटी हरी धनिया की पती और दो बड़े चमच चावल का Clear कर देंगे अब हम इन सभी चीजों पच्छे से Mix कर लेंगे फ्रेंड्स आप लोगों से एक रिक्विस्ट है कि अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए अगर मेरे चैनल पे नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत बोलिएगा जिसे मेरे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन तब से पहले आप तक पहुँशती रहे हमने सभी चैनल को अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम इसके छोटे छोटे बॉल्स बना कर त्यार कर लेंगे हमने सारे बॉल्स इसे टिकी का शेप दे दे और नॉर्मल नॉन स्टिक तवे पर भी आप इसे सेख सकते हैं बिल्कुल इसी तरह दो मिनट के बाद हम इसे पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी ढपकर दो मिनट के लिए और कुक कर लेंगे हमारे पोटेटो बावस बनकर बिल्कुल तयार ह आपको मेरी ये हलकी फुल किसी स्नैक रस्पी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा धन्यवाद मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए रस्पी के साथ